भाई आज आप लोग एक बात बताओ कि मात्र निन्यानवे हज़ार रुपये में इस नई Hero Xtreme 125R से ज़्यादा फीचर्स आपको मार्केट में किसी और Bike में मिल सकते हैं? अरे भाई बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे। अगर आप चिराग लेके भी ढूंढेंगे तो बिल्कुल भी नहीं मिलने वाले हैं। अब आप लोग कहेंगे कि यार ये तो ज़्यादा फेंक रहा है, तो आप लोग बताओ कि निन्यानवे हज़ार रुपये में एबीएस मिलेगा कहीं? नहीं मिलेगा। सैंतीस एम एम का टेलीस्कोपिक सस्पेंशन निन्यानवे हज़ार में बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। और इसके अलावा स्प्रिंट आईबीटी टेक्नोलॉजी वाला इंजन जिसमें आपको माइलेज भी मिले, आपको कहीं नहीं मिलेगा। और इसके अलावा 120 एम एम का टायर ले लो, किक ले लो, फुली डिजिटल मीटर मिलो, मतलब सब कुछ मिल रहा है। अभी तक आपने बहुत सारी वीडियो देखी इस Bike की, लेकिन किसी ने बताया कि इसमें ये ट्रेल क्या है, स्प्रिंट ईबीटी इंजन क्या है। तो मैं आज आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल से इस Bike के बारे में बताने वाला हूं, क्योंकि अभी तक आपने सिर्फ फोटो में हमारे इस चैनल पर वीडियो फोटो देखी है, लेकिन आज आप रियल लाइफ एक्सपीरियंस करेंगे bike point by Mintu and Rahul YouTube channel पर Xtreme 125R के बारे में। तो बस बने रहे वीडियो के साथ। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ये आपके अपने भाई का चैनल है। सबसे पहले मैं पहली बार दिखा रहा हूँ, तो इसलिए मॉडल और डिजाइन दिखाना सबसे ज़्यादा मस्ट बन जाता है। और साइड से देख रहे हैं तो साइड से ही देखें भाई साहब, अगर आप देखेंगे तो पीछे पूरा गैप दिया गया है इस Bike में, जिससे आपको एक मॉडर्न लुक मिले, क्योंकि लोग जैसे यहाँ से टेल टिड्डी हटवा देते हैं लुक के लिए और चौड़े टायर मिले। तो भैया पीछे अगर आप देखेंगे ना तो 125 सीसी में 120 mm का टायर, भाई साहब कितना चौड़ा लग रहा है टायर अगर भी इसमें अगर आप देखेंगे तो एकदम वीआईपी दिया गया है। इसकी फिट एंड फिनिश भी अगर आप देखेंगे, यहाँ पर ये जो मेटल का प्रयोग किया गया है ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है। और बाकी साइड से अगर आप देखेंगे इसमें स्प्लिट सीट मिल रही है, एकदम स्पोर्टी फीलिंग आ रही है, स्प्लिट ग्रैब रेल और मस्कुलर पेट्रोल टैंक, मतलब गजब का मजा आएगा। और अगर आप अब इसको फ्रंट से देखेंगे, जो इसकी सबसे ज़्यादा हाईलाइट चीज़ें हैं भाई साहब, इसमें आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिल रहे हैं 125 सीसी में, और हाई और लो बीम इसमें मिल रही हैं। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर जो इसके डीआरएल है ना भाई, ये मतलब जब आप इसको चलाएंगे जैसे नाइट में या जब शाम हो जाएगी या दिन में देखेंगे तो ये डीआरएल इतने ज़बरदस्त लगेंगे कि आपको मज़ा आने वाला है इस Bike में। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे हीरो का थ्री डी लोगो भी मिल रहा है। तो अगर आप फ्रंट से देखेंगे तो ये रेड कलर की Bike मैं आपको दिखा रहा हूँ, उसमें ये हेडलाइट एकदम फ्यूचरिस्टिक और गजब के लुक के साथ आती है। बताना मुझे कमेंट सेक्शन में कि मज़ा आया, कितना मज़ा आया आपको, क्योंकि मैं ये मज़ा आप सबको देना चाहता हूँ। अब आप राइट साइड से देखेंगे भाई, साइलेंसर भी ना एकदम यहाँ पर देखेंगे थोड़ा सा इसको छोटा किया गया है। यहाँ पर टायर पूरा एकदम एक्सपोज है, मतलब टायर ये पूरा दिख रहा है। और दिखा दो भाई Rahul, यहाँ पर दिखाओ जरा, 120 mm का भाई टायर दिया है, कोई झूठ थोड़ी ना बोल रहा हूँ, मजाक थोड़ी ना है भाई ये। यहाँ पर देखो 130 mm की ड्रम ब्रेक है, ये भी कोई मजाक थोड़ी ना है, इतने कम पैसे में सब कुछ मिल रहा है। साइलेंसर का देखो, यहाँ पर पाइप देखो, जब स्टार्ट होगी ना तो एकदम आपको आनंद आ जाने वाला है। तो साइलेंसर भी एकदम ज़बरदस्त हो रहा है, ऐसे मत समझना इसके ऊपर अभी एक कवर भी लगेगी, मज़ा आएगा। और यही नहीं, अभी थोड़ा सा मॉडल और डिजाइन, और यहाँ पर पहले पेट्रोल टैंक तो देख लो बाबू। यहाँ पर अगर आप देखेंगे, वाओ एक्सट्रीम, ये थ्री डी में लिखा हुआ इतना ज़बरदस्त लग रहा है। टैंक काउल देखो, मजाक है का, 125 आर इस पर लिखा हुआ है, इस पर सिल्वर, रेड और ये मैट ब्लैक, यहाँ पर 125R पर आप देखेंगे आउटलाइन, तो मतलब एकदम ज़बरदस्त मज़ा आ रहा है। यहाँ पर देखो भाई, यहाँ पर इसके हैं, इसके पेट्रोल टैंक के कैप को भी एकदम प्रीमियम दिया गया है, ज़बरदस्त लुक दिया गया है। यहाँ से दिखाना ज़रा, पीछे से शुरू करके दिखाना भाई ज़रा, अपना अपना Rahul भाई आज सिनेमैटिक शॉट दिखाएगा। यहाँ पर देखो ग्रैब रेल, पेट्रोल टैंक देखो गुरु, एकदम मतलब मज़ा देखने पर। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे भाई तो पूरा आपको 125 सीसी नहीं, पूरा आपको 160 सीसी की फीलिंग आने वाली है। तो अगर मैं आपको बताना चाहूँ, इधर आ जाओ भाई, तो भैया इस Bike में मॉडल और डिज़ाइन को अगर देखा जाए तो भाई आपको पूरा 125 नहीं, आपको पूरा 150 या 160 सीसी की फीलिंग इस Bike से आने वाली है। अब चलते हैं इसके कुछ और फीचर्स की बात करते हैं। सबसे पहले एक बार में मैं आपको बता दूं, इसमें आपको एलईडी प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलते हैं, ये इसमें अच्छी बात है। साथ में डीआरएल मिलते हैं, तो मतलब जो फैशन आप करना चाहते हैं, जो फील चाहते हैं नए ज़माने का, वो भैया ज़माने का, वो इसमें आपको पूरा मिल रहा है। अब इधर आकर दिखाना भाई ज़रा, यहाँ पर देखो, ये कोई मजाक थोड़ी ना कर रहा हूँ, इतने दिन से मैं कह रहा हूँ तो आप मजाक देखो, एबीएस मतलब एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम। और भाई इधर देखो, इतनी भयानक 240 एमएम के डिस्क ब्रेक, मतलब इसमें आपको मिल रही है, सिंगल चैनल एबीएस भी मिल रहा है भाई, ये कोई मजाक नहीं है। यहाँ पर देख लो, ये एबीएस की पाइप है। सबसे बड़ी बात, सैंतीस एम एम का टेलीस्कोपिक सस्पेंशन इसमें आपको मिल रहा है। थोड़ा दूर से दिखाना, अब मैं बताऊंगा इधर से कैसे। अब यहाँ पर आप ये समझो कि ट्रेल क्या होती है, जो कंपनी बता रही है कि इसकी ट्रेल सबसे ज़्यादा अच्छी है, तो ट्रेल क्या है। ये जो एक्सल आप देख रहे हैं, मैं इधर उधर उधर से जाकर दिखाऊँ साफ दिखेगा, मैं समझाता हूँ ज़रा भाइयों को, इधर से भाई थोड़ा थोड़ा। यहाँ पर ये जो दूरी आप यहाँ से नापेंगे, यहाँ पर इसके गैप को ही ट्रेल कहते हैं, क्योंकि एक बिंदु यहाँ से आएगा, एक बिंदु सीधा रहेगा, उसके बीच की दूरी को ट्रेल कहते हैं। और इसमें ट्रेल इतनी शानदार दी गई है कि जो आपकी स्टेबिलिटी है रोड पर ना, वो ज़बरदस्त रहेगी, क्योंकि कंपनी कुछ चीज़ों को ज़्यादा दिखाती है, तो इसका मतलब उन्होंने इसमें कुछ किया। तो सैंतीस एम एम का टेलीस्कोपिक सस्पेंशन एफजेड में या फिर बहुत महंगी महंगी बाइकें जो 1,60,000 में मिलती हैं, उनमें भी कुछ बाइकों में नहीं मिलता। तो इसमें आपको सैंतीस एम एम का टेलीस्कोपिक सस्पेंशन विथ ट्रेल ज़्यादा मिल रही है, जिससे जो आप जब आप इस Bike को रोड पर चलाएंगे ना, तो जो स्टेबिलिटी है ना हैंडल की, वो एकदम झक्कास होने वाली है। अब इसके अलावा भाई पीछे से दिखाता हूँ मैं आपको। और हाँ, इसमें दो वेरिएंट आएंगे, एक सिंगल चैनल एबीएस के साथ आएगा जो निन्यानवे हज़ार का, और उससे भी कम में लेना है तो आपको दोनों ड्रम ब्रेक लेनी होगी, वो मात्र पंचानवे हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस में मिलेगा। यहाँ पर देखो 130 एमएम का इसमें आपको ड्रम ब्रेक मिल जाता है, और मतलब बड़ी सी ड्रम ब्रेक है, और कम मतलब एएसबी ब्रेकिंग सिस्टम जो मतलब दोनों ब्रेक एक साथ लेंगे वो सब टेक्नोलॉजी इसमें मिलेगी। और यहाँ पर टायर का पैटर्न वैटर्न आप देख लो, ट्यूबलेस टायर है, मोनो सस्पेंशन भी इसी प्राइस रेंज में दिया गया है। और भाई देखो, इसको आप एडजस्ट भी कर सकते हो, ये बहुत अच्छी बात है। और अगर आप इसका स्विंग आर्म देखोगे ना, तो एकदम ज़बरदस्त स्विंग आर्म इसमें आपको मिल रहा है। और हाँ, यहीं पर आपको एक चीज़ और दिखाता हुआ चलूँ, ये देखो ये क्या है, ये मजाक थोड़ी ना है, ये एल्युमिनियम का दिया है कंपनी ने, पैसे बिल्कुल नहीं बचाए हैं।
एल्युमिनियम का ये दिया है। यहाँ पर आप देखेंगे फुटरेस्ट पैडल जो है वो पूरा ये एल्युमिनियम का इन्होंने दिया है। यहाँ पर ये मेटल का है और ये किक भी दे दी है इन्होंने। तो भैया जब सब चीज़ मेटल का लगेगा तब भी इन्होंने प्राइस नहीं बढ़ाई है। मतलब ये जो इन्होंने कंट्रोल किया ना भाई, ये ज़बरदस्त चीज़ है। पीछे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भैया एलईडी इंडिकेटर हैं, वो भी फ्लेक्सिबल है, मजाक थोड़ी ना है। यहाँ पर देखो ये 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 देखो, ये फ्लेक्सिबल इंडिकेटर है भाई। एलईडी बैकलाइट है जो देखने में ज़बरदस्त शानदार ज़बरदस्त जिंदाबाद लगेगी। और इधर से आकर दिखाओ Rahul भाई ज़रा, यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये ये इसके टैंक काउल है और चाबी यहाँ पर रखी हुई है। देख लो चाबी भाई, क्योंकि अभी इसमें कनेक्शन नहीं हुआ, अभी अभी ये Bike उतर रही है, तो इसलिए अब पहले यहाँ पर देखो ये ये क्या है, ये स्पोर्टी गियर लीवर मिल रहे हैं। यहाँ पर पूरा इसको कनेक्टेड फीचर्स के साथ दिया गया है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये इंजन है। अब यहाँ पर आप पूछोगे कि भाई यार ये स्प्रिंट ई बी ई बी टी क्या है, क्योंकि कंपनी इसके बारे में बहुत ज़्यादा बता रही है कि भाई स्प्रिंट ई बी टी क्या है, स्प्रिंट ई बी टी क्या है। तो इसके बारे में भी तुम्हारा भाई आज तुमको जानकारी बहुत बढ़िया देने वाला है। तो भाई स्प्रिंट का मतलब हुआ, सबसे पहले उधर दिखाना ज़रा, एस का मतलब हुआ स्मूथ पावर रिस्पॉन्स, एस पी आर का मतलब क्लियर हो गया, smooth power response and instant, I का मतलब instant new torque with engine balancer technology. Engine balancer technology मतलब इन्होंने इंजन में बैलेंसर दिया है, जेट कूलिंग दी है, जिससे क्या है कि इंजन की कूलिंग जो है वो ज़बरदस्त रहने वाली है। इसलिए ये Bike औरों से अलग बन जाती है। और इसीलिए मैं कह रहा था कि स्प्रिंट ईबीटी का मतलब जान लो, नहीं बाद में कहोगे कि किसी ने बताया नहीं। तो भाई अब इंजन की बात करें तो एक सौ चौबीस दशमलव सात सीसी का single cylinder air cooled engine मिलता है, ग्यारह दशमलव चार एच पी की पावर मिलती है बयासी सौ पचास आर पी एम पर, दस दशमलव पाँच न्यूटन मीटर की टॉर्क मिलती है छः हज़ार आर पी एम पर। और हाँ, पाँच गियर इस Bike में आपको मिल जाते हैं। और हाँ भाई, सबसे अच्छी बात ग्राउंड क्लियरेंस नीचे से दिखाना भाई, एक सौ अस्सी एम एम इसका ग्राउंड क्लियरेंस है, दस लीटर का पेट्रोल टैंक लगाया गया है भाई, और एक सौ छत्तीस किलोग्राम इस Bike का मात्र वजन है। और भाई हाँ, सात सौ चौरानवे एम एम इसकी सीट हाइट है, बैठ के दिखा देता हूँ, ये भी कोई मजाक थोड़ी ना है। फाइव Point एट या नाइन इंच मेरी हाइट है, फाइव फुट नाइन इंच या एट इंच मेरी हाइट है, और एकदम पैर झक्कास पहुँच रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं हो रही है। और जब अब थोड़ा देखो देखो अगर आपकी बॉडी वॉडी रहेगी, इस हैंडल को थोड़ा सा अगर आप डाउन करा लेंगे और अगर आपकी बॉडी रहेगी, क्योंकि तीन चार लोगों की, यतेंद्र सिंह की और नितिन, एक भाई नितिन है, संग्राम चुंगले, या फिर तुम्हारा भाई, मेरी अपनी खुद की बॉडी है, देख लो आप, तो जैसे रहेगी ना, अगर आपकी बॉडी वॉडी रहेगी तो ये बल्ला वल्ला निकला रहेगा ना, तो एकदम ज़बरदस्त लुक आएगा, वो भी बहुत कम पैसे में, मात्र on road price बता ही देता हूँ, मात्र एक लाख बीस हज़ार रुपये on road price में ये Bike आपको मिल जाएगी। लगभग बता रहा हूँ, आप अपने नज़दीकी शोरूम पर पता करें। और ये सभी बाइकें उपलब्ध हैं बंसादी हीरो अयोध्या उत्तर प्रदेश में। आप यहाँ पर हीरो की किसी भी Bike या स्कूटर को खरीद सकते हैं, ये भी बहुत अच्छी बात है। अभी तो बात खत्म नहीं हुई, मीटर दिखाओ भाई जरा इसका।
और हाँ, इधर दिखाना भाई जरा, किक किक दिखा दो, नहीं लोगों को भरोसा ही नहीं होगा कि Mintu क्या दिखा रहा है। यहाँ पर इसमें किक भी दी गई है, तो ये बहुत अच्छी बात है भैया। यहाँ पर अभी इस पे इसके ऊपर एक कवर लगेगी ये भी। और यहाँ पर देखो ये चीज़, ये ये इसमें इंजन ऑयल चेक करने के लिए सेल्फ देखो कितना छोटा है, प्रोग्रामेड फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी इसमें आपको मिल जाती है। बहुत से लोगों ने 115 की टॉप स्पीड भी निकाल दी, कोई मजाक है। अब यहाँ पर अगर आप देख लो थोड़ा सा, ये देखो इंजन किल की स्विच और यहीं से सेल्फ की बटन मिल जाती है। यहाँ पर आप देखेंगे इंडिकेटर की, यहीं से बंद कर दो, प्रीमियम है ये। यहाँ पर आप देखो ये हजार्ड लाइट की स्विच है, हाई बीम लो बीम, और ये हॉर्न की बटन है। नीचे दिखाना गुरु, यहाँ पर देखो ये ये चार्जिंग है, यूएसबी चार्जिंग यहाँ पर नीचे दी गई है भैया, ये आप ध्यान ले दे लें। और यहाँ पर अभी कनेक्शन नहीं हुआ, फुली डिजिटल मीटर मिलता है। अगर मुझे जैसे अभी बाहर मिला तो मैं वो लगाकर यहाँ पर वीडियो लगा दूंगा, और अगर नहीं मिला तो कोई बात ही नहीं है। तो फिलहाल इसमें फुली डिजिटल मीटर आपको मिल जाता है, ये बहुत अच्छी बात है। तो अगर आप देखें जिस प्राइस रेंज में जो पैकेज आपको मिल रहा है, मुझे लगता है कि भाई इससे बेहतरीन पैकेज कहीं नहीं मिलेगा, कभी भी नहीं मिलेगा। और ये Bike नहीं, एक क्रांतिकारी बदलाव है, जैसे मैंने आपको बताया है। अगर एक बार मैं बता दूं, सिंगल चैनल एबीएस, सैंतीस एम एम का टेलीस्कोपिक सस्पेंशन, 120 एम एम का वाइड टायर, और मतलब कि और पावरफुल इंजन, छाछठ की माइलेज ले लो, फुली डिजिटल मीटर ले लो, हजार्ड लाइट ले लो, और बढ़िया मस्कुलर बॉडी ले लो, अच्छी सीट हाइट ले लो, अच्छी ट्रेल ले लो। इसके अलावा ग्राउंड क्लियरेंस 180 एम पहाड़ पर चला लो, कोई दिक्कतें नहीं है। तो मतलब ये सारी चीज़ें इस Bike में आपको मिल जाती हैं। तो मेरे हिसाब से परफेक्ट Bike है, द किंग ऑफ 125 सीसी। अभी चला के देखूंगा तो आपको और कुछ बताऊंगा। फिलहाल अभी जो देखने में लगी वो मैंने आपको बताया। अब आप लोग बताओ कि आपको ये Bike कैसी लगी, आप लोग अपनी राय ज़रूर दे दें। और हाँ, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ भाई लाइक करा करो यार, उसमें क्या कंजूसी करते हो, इतनी मेहनत करके लेकर आता हूँ, मजाक थोड़ी ना है। Hero Xtreme 125R का आप लोग साउंड सुन लें, क्योंकि जो Bike आपको दिखाई थी मैंने उसमें भाई कनेक्शन नहीं हुआ था। स्टार्ट करना भाई, छोड़ो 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 छोड़ो, फिर से स्टार्ट करना एक बार, एक्सेलरेट करो। तो ये है भाई साउंड, आपको कैसा लगा इसका साउंड अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ लाइक लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे, धन्यवाद।